हेलो दोस्तों वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल शाह व्लॉक्स तो आज हम बात करेंगे क्यूबेक के बारे में जो कैनेडियन गौर्णमेंट ने नियू रूल्स बना हैं क्यूबेक में LMIA-based work permit के रिगार्डिन तो इसके बारे में मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो प्रपोजल में बोला था कि हमें कुछ time के लिए जो new LMIA applications है उनको freeze करना है मतलब रोकना है उनको बंद करना है new applications को तो उसके लिए हमें एक नया रूल लेकर आना है तो उन्होंने उसमें कहा कि अगर जो LMIA-based जो आपकी वो job है जिसमें वो apply कर रहे है उसका जो wage है 27.47 dollar से Canadian dollar से अगर कम है पर hour में तो वह application एकसेप्ट नहीं करें ठीक है इसके अलाबा यह जो rule है नया 3 सितंबर 2024 से लागू हो जाएगा 3rd of September 2024 से लागू हो रहा है अगर आप Montreal region में रहते हैं जो Montreal region है क्युबेक का यह सिर्फ वहां पे लागू हो रहा है और कहीं बाकी जगा पर नह कि नहीं हुआ तो इस चीज का ध्यान रखें और अगर आप अपनी application 3 सितंबर से पहले पहले लगाते हैं तो आप लगा सकते हैं ऐसा नहीं है कि आभी भी नहीं लगा सकते तो अगर आपको अप्नी application लगानी है सब कुछ ready है तो 3 सितंबर से पहले-पहले आप इसको लगा और इसमें जो ये जो freeze रहेगा ये पूरा 6 महीने के लिए freeze रहेगा 6 महीने के बाद क्या process है वो तब पता चलेगा ये भी हो सकता है extend कर दें या फिर वो 6 महीने तक रहे Canada की जो official website है www.canada.ca तो आप इस पर भी visit कर सकते हैं तो आप वहाँ पर जाके पूरी detail देख सकते हैं I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो मिलते हैं next वीडियो में take care good bye